दोस्तो छाता बारिश नहीं रोख सकता किन्तु बारिश में खड़े रहने का साहस अवश्य देता है ठीक इसी प्रकार आत्मविश्वास सफलता की गैरेंटी नहीं है किन्तु संघर्ष करने की पेड़ना अवश्य देता है दीपक बोलता नहीं उसका प्रकाश परिश्य देता है ठीक उसी प्रकार आप अपने बारे में कुछ ना बोलो अच्छे करम करते रहो वही आपका परिश्य देंगे जिसकी नीती अच्छी होगी उसकी हमेशा उन्नती होगी मैं स्रेश्ट हूँ ये आत्मविश्वास है लेकिन सिर्फ मैं ही स्रेश्ट हूँ ये अहनकार है लोग चाते हैं के आप बहतर करें लेकिन ये भी सत्य है के वो कभी नहीं चाते के उनसे बहतर करें दो हातों से हम पचास लोगों को नहीं मार सकते पर दो हात जोड़कर हम करोडों लोगों का दिल जीत सकते हैं कोई भी व्यक्ति तुम्हारे पास तीन कारणों से आता है। भाव से, आभाव से, प्रभाव से। यदि भाव से आया है तो उसे प्रेम दो। आभाव में आया है तो मदद करो। और यदि प्रभाव में आया है तो प्रसंन हो जाओ के परमात्मा ने तुम्हें एतनी शमिता जादिये, नेत्रे केवल द्रिश्टी प्रदान करते हैं, परंतु हम कहां क्या देखते हैं, यह हमारे मन की भावना पर निर्भर है, मन का खोट कुए के पानी की तरहा होता है, जितना भी निकाल लो, खत्म नहीं होता, जीवन में जो बात खाली पेट और खाली जेप सिखात वो बात कोई यूनिवसिटी या शिक्षक भी नहीं सिखा सकते, कभी किसी को खुश करने का मौका मिले तो छोड़ना मत है दोस्त, बड़े नसीव वाले होते हैं जो किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट दे पाते हैं, कितना अजीब है ना, 84 लाख जीवों में एक मानव ही धन क कमाता है, लेकिन कोई जीव कभी भूका नहीं मरता, और मानव का कभी पेक नहीं भरता, रेस में जीतने वाले घोड़े को तो ये पता भी नहीं होता, कि जीत वास्तव में क्या है, वो तो अपने मालिक द्वारा दी गई तकलीफ की वज़े से ही दोड़ता है, इसलिए इंसानियत आरंब होती है, जिन्दगी के लिए एक बहतरीन सोच रखो, हर एक की सुनो और हर एक से कुछ न कुछ सीखो, क्यूंकि हर कोई सब कुछ नहीं जानता, लेकिन हर एक कुछ न कुछ जानता है, रिष्टों की सिलाय अगर भावनाओं से हुई है, तो तूटना मु अगर लोग आपकी अच्छाई को आपकी कमजोरी समझ़ने लगते हैं, तो ये उनकी समस्या है, आपकी नहीं, आप आइना हो, आईना बने रहो, फिक्र वो करें जिनकी शकलें खराब हैं, शर्धा जान देती है, नम्रता मान देती है, और योग्यता स्थान देती है, पर तीनों मिल जाये तो व्यक्ति को हर जगा सम्मान देती है।